स्थाइकरन की मुख्य मांग को लेकर प्लस टू अतिथी शिक्षकों की भूख हर्ताल रविवार को दूसरे दिन समाप्त हो गई बिहार विधान परिशत की सदस्य नवल किशोर यादव ने बिहार राज उच्चतर माध्यमिक अतिथी शिक्षक संद के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार सहित भूख हर्ताल पर बैठे अतिथी शिक्षकों को जूस पिला उप्वास समाप्त कराया उन्होंने अतिथी शिक्षकों को आश्वस्त किया कि उनकी सेवा नियमिती करण के लिए वे जिम्मेदार पदू पर आसीन लोगों से बात करेंगे जब अतिथी शिक्षकों को तैप्रक्रिया के तहट बहाल किया गया है तो उनकी सेवा नियमित होनी चाहिए भूख हर्ताल के दोरान आयोजित सभा की अध्यक्षता संगठन के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार ने की तथा महा सचिप डॉक्टर विपिन बिहारी एवं अजीद कुमार लोहिया ने संचालन किया भूख हर्ताल के समर्थन में बड़ी संख्या में अतिथी शिक्षक उप्वास पर रहे अतिथी शिक्षक यह मान भी कर रहे थे कि उनकी सेवा नियमित करने के लिए 4203 रिक्तियों पर STET के माध्यम से नई बहाली नहीं हूँ वीडियो देखने के लिए आपका धन्यबाद मैं पिरू आपसे फिर मिलूँगी एक नई खबर के साथ तब तक के लिए अपना खूब ध्यान रखे जय हिंद जय शिक्षा वंदे मातरम